मंगलवार दोपहर को एसडीएम लहार आलमपुर मंडी परिसर पहुंचे। एसडीएम को शिकायत मिली थी कि यहां मंडी परिसर में बड़े पैमाने पर व्यापारियों के द्वारा अतिक्रमण कर स्थायी संरचनाओं का निर्माण कर लिया गया है तथा मंडी सचिव द्वारा बार बार नोटिस जारी करने के बावजूद भी व्यापारियों के द्वारा मंडी परिसर के बड़े क्षेत्र पर कब्जा कर लिया गया है, जहां पर व्यापारी वर्षों से अपने माल का भंडारण कर रहे हैं और व्यापार कर रहे हैं। एसडीएम लहार ने सर्वप्रथम ऑफिस पहुंचकर रिकॉर्ड देखे, नीलामी पंजी, ऑनलाइन पंजी, आवक जावक रसीदों का मिलान किया। इसमें कुछ क्विंटल गेहूं का मिलान रसीदों और मौका भंडारण से नहीं हो पाया। इसकी और जांच करने के निर्देश एसडीएम ने मंडी सेक्रेटरी को दिए और उसके बाद रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए कहा। वहीं एसडीएम ने जैसे ही परिसर में बनी हुई स्थायी संरचना जो टीन शेड और पत्थर की फर्शियों को गाड़कर बनाई गई थी, उनको तोड़ना स्टार्ट किया। व्यापारियों ने एसडीएम से निवेदन किया कि वह स्वयं ही अपना अतिक्रमण हटा लेंगे। इस पर एसडीएम ने कहा कि वर्षों से किस आधार पर, किस नियम से आप लोगों ने यह संरचनाएं बनाई हैं। तब एसडीएम ने व्यापारियों को रविवार तक की मोहलत दी है और निर्देश दिया है कि मंडी सेक्रेटरी रविवार तक मुझे यहाँ साफ मैदान चाहिए, अन्यथा मैं स्वयं आकर बना दूंगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि वर्षों से अतिक्रमण किसके इशारे पर या किसके दबाव में चल रहा था, जिसे मंडी प्रशासन पूर्ण रूप से हटाने में नाकाम रहा। जब यह जानकारी एसडीएम को मिली तो तत्काल पहुंचे और स्वयं की उपस्थिति में ही नियम अनुसार कार्रवाई करते हुए अतिक्रमण को हटाना प्रारंभ कर दिया। मंडी परिसर के चौंतीस बीघा के प्रांगण में लगभग दस बीघा में टीन शेड की पक्की संरचना और पट्टियों की बाढ़ लगाकर बड़े हिस्से पर व्यापारियों ने कब्जा कर रखा था, जहां से वह बिना किसी रोक टोक के अपना व्यापार कर रहे थे और इससे शासन को लाखों रुपए के राजस्व की हानि होती हुई प्रतीत होती है। यहाँ तक जानकारी है कि कुछ दुकानें व्यापारियों के द्वारा दूसरे व्यापारियों के किराए पर भी दी गई हैं। एसडीएम पर्यावरण के प्रति कितने सजग हैं, इस बात का उदाहरण इससे देखने को मिलता है कि उन्होंने व्यापारियों को सख्त लहजे में निर्देशित किया कि जो भी आगामी कार्रवाई नियमानुसार होगी वह उन पर जरूर की जाएगी, लेकिन इसके अलावा क्योंकि इतने वर्षों तक उन्होंने मंडी परिसर का जो दोहन किया है उसकी एवज में पचास छायादार वृक्ष भी तुम लोग लगाओगे और ना ही केवल लगाओगे बल्कि उनको संरक्षित करके उनको बड़ा भी करोगे। भिंड से श्याम सुंदर उपाध्याय की रिपोर्ट।